जय हिंद बच्चों, हम चैप्टर पढ़ रहे हैं When Evans Tries an O-Level. आइए आगे पढ़ते हैं। It was 9:10 a.m. When the governor switched on the receiver. सुबह के नौ बज के दस मिनट हो रहे थे जब गवर्नर ने रिसीवर का स्विच ऑन किया। ये कौन सा रिसीवर है? ये वो लाइन है जो इवांस के सेल से जुड़ी हुई है, जिसमें इवांस के सेल में जो कुछ भी हो रहा है इस लाइन के द्वारा रिसीवर को उठाने के बाद सुना जा सकता है। He had instructed Jackson to tell Evans of the temporary little precaution. That was only fair. Governor ने जैक्सन को इंस्ट्रक्शंस दिए थे, यानी कि गवर्नर ने जैक्सन को निर्देश दिए थे कि इवांस को इस छोटे से प्रिकॉशन के बारे में, यानी कि जो सावधानी उन्होंने बरती है, जो तार उन्होंने लगाई है सुनने के लिए, इसके बारे में बता दिया जाए, उससे छुप करके ये काम ना किया जाए। That was only fair. As if Evans wouldn't spot it. ये उनके विचार से सही तरीका था, और वैसे भी ऐसा तो होना नहीं था कि इवांस को वो तार दिखाई ना दे या फिर इवांस को उसके बारे में पता ना चले। But wasn't it all a bit theatrical? लेकिन ये सारी की सारी घटना, ये सारी की सारी तैयारी काफी नाटकीय नहीं लग रही थी। थिएट्रिकल का मतलब है नाटकीय लगना। स्कूल बॉयश ऑलमोस्ट। ऐसे लग रहा था जैसे कि वो सभी बड़े गवर्नर हो या फिर वो इंस्पेक्टर हो या फिर वो जेलर हो, वो सभी के सभी स्कूल के लड़कों की तरह व्यवहार कर रहे थे, थोड़ा सा बचकाना व्यवहार कर रहे थे। How on earth was Evans going to try anything on today? Evans कैसे आज कोई भी चीज करने की कोशिश करता, आज ऐसा कैसे हो सकता था कि इवांस भागने की कोशिश करता इस परिस्थिति में? If he was so anxious to make another break, why in heaven's name hadn't he tried it from the recreational block? Much easier, but he hadn't. अब अगर वो कुछ करने के लिए व्याकुल होता, एंक्शियस यानी कि व्याकुल होना, अगर वो भागने की कोशिश करता तो ये उसका चौथा अटेम्प्ट होता, यानी कि चौथा प्रयास होता। तो यदि वो ऐसा कुछ करना चाहता तो फिर वो रिक्रिएशनल ब्लॉक में क्यों नहीं कोशिश करता, क्योंकि वहां पे तो सेल नहीं था, वहां पे तो ओपन एरिया था, मच इजियर, वहां से काफी आसान होता। बट ही हैडंट, लेकिन उसने ऐसा कोई प्रयत्न नहीं किया था। And there he was now, sitting in a locked cell. और अब वो यहाँ पर था, बैठा हुआ था अपने लॉक्ड सेल में। All the prison officers on the alert, two more locked doors between his cell and the yard. सारे के सारे प्रिजन ऑफिसर्स अलर्ट पे थे, क्योंकि सबको पता था कि वो परीक्षा देने वाला है, तो सबके सब अलर्ट पे थे। Two more locked doors between his cell and the yard. Yard के बीच में और उसके खुद के सेल के बीच में दो बड़े-बड़े बहुत ही भारी दरवाजे थे जो कि लॉक्ड थे। And a yard with a wall as high as a haystack. Yes, Evans was as safe as houses. और जो यार्ड था उसकी दीवार भी बहुत ही ऊंची थी और उसमें से ऐसे पार निकलना संभव नहीं था।
इवांस बहुत ही सुरक्षित स्थिति में था। तो अब जब इवांस का सुरक्षा घेरा इतना कड़ा था, सबको पहले से मालूम था कि वो परीक्षा देने वाला है तो ज़ाहिर है इवांस वहाँ से निकलने की कोई कोशिश नहीं कर रहा था। Anyway it wouldn't be any trouble at all to have the receiver turned on for the next couple of hours or so. वैसे भी ये कोई खास परेशानी की बात तो है नहीं कि जो रिसीवर है वो अगली दो घंटे या कुछ ढाई घंटे के लिए चलता रहे या फिर ऑन हो, यानी कि हम आवाज़ सुनते रहे। इससे कोई नुकसान तो होना नहीं था। It wasn't as if there was going to be anything to listen to और ऐसा भी नहीं था कि सुनने को बहुत ज़्यादा कुछ था, क्योंकि वो लोग बातें तो करने वाले नहीं थे, परीक्षा थी आखिरकार। Amongst other things, an invigilator's duty was to ensure that the strictest silence was observed. और बाकी चीज़ों के अलावा जो निरीक्षक थे मैकलेरी, उनकी एक बहुत ही महत्वपूर्ण ड्यूटी भी थी। वो ये थी कि पूरे समय, पूरी परीक्षा के दौरान एकदम शांति बनी रहे, किसी की आवाज़ ना आए। स्ट्रिक्टेस्ट यानी कि बहुत ही कड़ी, कड़ाई से इस बात का पालन किया जाए कि वहाँ पे पूरी तरह से शांति हो। But but still that little nagging doubt लेकिन फिर भी एक अजीब सा शक और एक अजीब सी शंका मन में आ रही थी। नैगिंग का मतलब है जो चीज़ बार बार आपको टोके या जो चीज़ आपको बार बार याद दिलाए या जो चीज़ बार बार आपके दिमाग में आए। डाउट यानी कि शंका। Might Evans try to take advantage of McLeary कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि इवांस मैकलेरी का फ़ायदा उठाने की कोशिश करेगा। टेक एडवांटेज ऑफ़ का मतलब है फ़ायदा उठाना। Get him to smuggle in a chisel or two or a rope ladder और कहीं ऐसा तो नहीं कि वो उससे कोई चिजल मंगवाएगा, चिजल यानी कि छेनी। तो छेनी को अंदर चुपके से स्मगल करने का मतलब क्या होता है? चुपके से अंदर लेके आना। चुपके से इधर से उधर करना चीज़ को, जब किसी को पता ना चले, किसी गैर कानूनी चीज़ को। कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि वो मैकलेरी को अपने जाल में फंसा लेगा और उसके द्वारा छेनी मंगवा लेगा, या फिर रोप या या फिर रस्सी या फिर कोई रस्सी वाली सीढ़ी, कुछ और कुछ भी मंगा सकता है। तो ये एक शंका थी गवर्नर के मन में, जो उनके मन में बार बार गूंज रही थी। ये सब कुछ जानते हुए कि जो इंतज़ाम है सुरक्षा का, वो पूरी कड़ाई से किया गया है, उसके बावजूद भी उनके मन में एक शंका सी आ रही थी। The governor sat up sharply. Governor एकदम सीधी तरीके से बैठ गए। It was all very well getting rid of any potential weapon that Evans could have used. अब ये तो ठीक है कि कि इवांस के पास किसी भी प्रकार का शस्त्र ना हो, इवांस के पास कोई भी ऐसी चीज़ ना हो जिसका प्रयोग करके वो भागने की कोशिश करे, ये तो उन्होंने सुनिश्चित कर लिया था। लेकिन व्हाट अबाउट मैकलेरी? लेकिन मैकलेरी का क्या? क्या पता मैकलेरी कोई ऐसी चीज़ ला रहा हो।
What if quite unwittingly the innocent McLeary had brought in something himself? ऐसा भी तो हो सकता है कि एकदम अनजाने में अनविटिंगली का मतलब होता है अनजाने में। ऐसा कोई काम जो जानबूझ करके नहीं किया गया हो, जो विचार करके नहीं किया गया हो, लेकिन अनजाने में हो गया हो। क्या पता अनजाने में इनोसेंट का मतलब क्या है? भोला। जो सीधा सा या जो भोला सा मैकलेरी है, कहीं ऐसा तो नहीं कि अनजाने में वही ऐसी कोई चीज़ अंदर ले आए। अ जैक नाइफ परहैप्स वो जैक नाइफ भी ला सकता है। जैक नाइफ क्या होता है? खुलने और बंद होने वाला चाकू। चाकू देखा होगा आपने, जो छोटा होता है, लेकिन वो खोल करके उसको हम पूरा खोल सकते हैं और उसी के बाद वापस उसको अंदर बंद कर सकते हैं। तो ऐसा तो नहीं कि वो जैक नाइफ लेकर आए गलती से। And what if Evans held him hostage with such a weapon और अगर ऐसे कोई चीज़ वो गलती से ले आए और इवांस उसी चीज़ को पकड़ करके उसके ऊपर हमला कर दे तो और उसी चीज़ से इवांस उसे होस्टेज बना ले, यानी कि बंदी बना ले तो तो गवर्नर के मन में ये सारे विचार आ रहे थे। The governor reached for the phone it was nine twelve A M governor ने फ़ोन उठाया। सुबह के नौ बज के बारह मिनट बजे थे। The examinee and the invigilator had already been introduced by Stephens when Jackson came back and shouted to McLeary through the cell door. Can you come outside a minute, sir? You too, Stephens. जो एग्जामिनी है, यानी कि जिसकी परीक्षा होनी थी, कौन है? इवांस एंड द इन्विजिलेटर और निरीक्षक निरीक्षक कौन है? निरीक्षक है मैकलेरी उन दोनों का आपस में परिचय स्टीवंस द्वारा कर दिया गया था। जिस समय जैक्सन वापस आया और मैकलेरी को ऊँची आवाज़ में बुलाया Can you come outside a minute sir क्या आप एक मिनट के लिए बाहर आ सकते हैं सर आप भी बाहर आइए। आप भी स्टीफन्स। तो उसने स्टीफन्स को और मैकलेरी को बाहर बुलाया। अब ये आखिरी पल में, ये लास्ट मिनट में स्टीफन्स को और मैकलेरी को जैक्सन के द्वारा बाहर क्यों बुलाया गया है? क्या गवर्नर ने कोई निर्देश भेजा है? क्योंकि गवर्नर को काफ़ी चिंता हो रही थी कि मैकलेरी कहीं गलती से कोई ऐसी चीज़ ना ले आया हो, जिसका प्रयोग करके इवांस उसे बंदी बना ले। तो अब आगे क्या होगा, ये हम अगले वीडियो में जानेंगे। इस वीडियो को हम यहीं पे रोकते हैं। धन्यवाद।